Hello friends, welcome to the channel StudyJet और आज की इस वीडियो में आज हम discuss करने वाले हैं about the important days of month July यानि कि July month के जितनी भी important days है सारे के सारे इस वीडियो में हम discuss करने वाले हैं तो make sure आप इस वीडियो को complete देखना और in case अगर यह आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करना और शियर करना इसे अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब भी करना तो बीणा टाइमवेस की के बरे स्टार्ट करते हैं वीडियो तो फ्रेंट्स तो स्टार्ट करते हैं हम 1st जुलाई से, यानि कि जुलाई के 1st डे से तो first July को दो डे बनाए जाते हैं एक है National Doctors Day और second one is Canada Day तो जो National Doctors Day है वो जो बनाए जाता है वो बनाए जाता है to give honor to the doctors to the doctors को importance हो करने के लिए जो है ये National Doctors Day बनाए जाता है कि कितनी एहमी है जो doctors है वो हमारी life में रखते हैं और पूरा जो not only doctor but the whole medical department को यहाँ पर एक honor करने के लिए सम्मान करने के लिए जो है नेशनल डॉक्टर स्टेश सेलिब्रेट किया जाता है और बात करते हैं second day यानि के Canada Day की तो जो एक Canada Day है इसको सेलिब्रेट करने के पीचे कारण यह है कि फर्स्ट जुलाई के दिन ही जो Canada था वो बिटेस कॉलोनी से निकल के आजात होकर के एक फेडरल स्टेट बना था तो इसी के चलते आज यहाँ पर Canada Day भी celebrate किया जाता है फर्स्ट जुलाई को अब चलते हैं जुलाई तो से इड़ वर्ड आयएफो डे आयएफो नहीं यह यूएफो डे है गाइस तो यूएफो डे मनाया जाता है सेके जुलाई को यूएफो का मीनस होता है अन इडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑफजेक्ट ठीक है तो मैं यहाँ पर लिख देता हूं इसको अन इड इसको बनाने के बीचे है और इसकी जो इस्टार्टिंग हुई थी बनाने की वह थी 2001 से तो 2001 से आस तक यह यूएफो डे बनाया जाता है तो अब चलते हैं अगले डे की तरफ जो की है इस दिन आजाद हुआ था एक सोबरिन स्टेट बन चुका था यूएसे और इससे पहले यह बिटिस कॉलोनी हुआ करता था तो बिटिश से यह आजाद हो गया था तो दिन यूएसे फिर चलते हैं अगले की ओर जो की है 11 जुलाई 11 जुलाई को सेलिब्रेट किया जाता है अगले की ओर अगला है 12 जुलाई यानि कि आज का दिन तो आज का डे बनाया जाता है यह वर्ड मलाला डे तो सबसे बहले मैं आपको बता दूँँ यह मलाला डे बनाया जाता है मलाला यूचुप जैई को honor करने के लिए जो की 16 साल की पाकिस्तानी लड़की जिसने की work किया था for the promotion of women's education in Pakistan ठीक है बहुत मुश्किल परिस्तितियों में जो है ये women's education के लिए इन्होंने work किया था ठीक है जुलाई 12 2013 में और इसी के साथ साथ इन्होंने आज ही के दिन 12 जुलाई के दिन ही इन्होंने जो है United Nation के Headquarter में Gender Equality से related speech दी थी तो इसी के चलते ये 12 जुलाई का डे UN के द्वारा World Malala Day के तोर पे recognize किया गया है और इसी के साथ साथ 12 जुलाई को ही मलाला यूसुफ जै का birthday भी है तो आज का डे इसलिए भी special है अब चलते हैं अगले डे की ओर अगला है 14 जुलाई बेस्टाइल डे और फ्रेंच नाशनल डे यानि कि आज एक दिन जो है फ्रेंच रेवलुशन अगर आपने पढ़ा होगा तो आपने उसमें देखा हुगा की जो मॉप थी एंगरी मॉप जो कि एक स्टॉम्ब बन के निकली थी एड बेस्टाइल तो बेस्टाइल में आज बहुत ही एक आंदोलन यहां पर इस्टार्ट हुआ था जो कि एक टर्निंग पॉइंट था फ्रेंच रेवोलुशन के लिए तो वो 14 जुलाई का द्विन ही था तो इसलिए 14 जुलाई को एज वर्ड बैस्टाइल डे सेलिबेट किया जाता है फिर अगला चलते हैं 17 जुलाई 17 जुलाई important है world day for international justice तो इसको सेलिबेट करने के पीछे जो कारण है वो है to give honor to the emerging system of international criminal justice तो जो भी international criminal justice के लिए जो emerging system आ रहा है उसको एक honor देने के लिए उसका एक सम्मान करने के लिए 17 जुलाई के डे को world day for international justice रखा गया है रिकोगनाइस किया गया है फिरा जाता है 18 जु national day के रूप में celebrate किया जाता है to give honor to the Nelson Mandela जैसी कि आपको पता होगा कि Nelson Mandela ने South Africa की stream में कितना कुछ जो है Nelson Mandela के द्वारा किया गया है और जो भी उन्होंने work किया था for the welfare of the black people's और इसी के चलते Nelson Mandela international देखो celebrate किया जाता है और 18 जुलाई फिर चलते हैं next क्यों next है 26 जुलाई को कार्गिल विजय दिवस और नेशनल पेरेंट्स डे क्योंकि इसी बार मनाया जा रहा है क्योंकि नेशनल पेरेंट्स डे जो है वो actual मैं 4th Sunday of July ठीक है Sunday के जो 4th मलब जुलाई के जो 4th Sunday होता है उस को celebrate किया जाता है तो इस बार वो 26 जुलाई को पढ़ लाए 2020 में इसके चलते जो है 26 को ही नेशनल पेरेंट्स डे भी है और कार्गिल विजय दिवस योगी है काफी important day है for Indians because आज ही के means 26 जुलाई के दिन ही ठीक है 26 जुलाई के दिन ही जो हमारी Indian force थी उसने जो है पाकिस्त पागिल युद्ध था टोटल वो साथी डेज का था ठीक है और यह एंडिंग में जो है हमारी Indian Armed Force ने पुरी बहादुरी के साथ लड़ते हुए जितनी भी पाकिस्तान बाराट की टेरिटरी कैप्चर करी थी उस सबको रिकवर कर लिया था तो यह काफी एक हमाने करते हैं जिस्दि परिस्दि में वह मैं पाल पोस्के बढ़ा करते हैं तो उनको एक संवान देने के लिए उनको एक ऊंचा दर्चा कहले जो है वहाँ नेच्छन नेचर कंजरवेशन दे और वल्ड हैपिताइट ऐसे और वल्ड प्रेस्ट प्रेडम तो यह जो है वो टोटली है डेपेडनेंट है कि किस तरीके से हमने उपने अवेरनेस फहलाने के लिए नियान कुछ न कुछ बचाना है है तांकि वह भी जो नेचरल रिसोसेस हैं उनका यूज कर सकें और अपनी लाइफ को इजी बना सकें अब बात करते हैं हम वर्ड हैपिटाइटिस टे की तो वर्ड हैपिटाइटिस डे बनाया जाता है ठीक है कि डिस्पले सो करने के लिए कि किस तरीके से हैपिटाइटिस से बनाया जाता है और इसी के साथ वर्ड प्रेडम डे बनाया जाता है अठाथा जुलाइक के कि तरीके से हम टाइगर को कंजरूब कर सकते हैं और कितने इंपोटेंट हैं तो इतने ही थे important day in the month of July तो जुलाइ मन्त के important डे इतने ही थे तो अगर यह वीडियो अगर आपको अच्छे लगी है फ्रेंड्स तो इस वीडियो को लाइक कर दो और शेयर कर दो अपने दोस्तों के साहत और अगर मैं बात करूं हमारे इस चैनल की जो कि यह study jet तो यह चैनल जो है completely dedicated है to helping दोस्तों जो की preparation कर रहे है डिफरेंट डिफरेंट एक्जाम की जैसे यूपी एस्टी यूपी पी एस्टी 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 आरार भी लेल्वे तो इन सब वीडियो जाती रहेंगे और इसी के साथ साथ जो notification bell subscribe के बगल में आता है उसको भी आप test कर दीजेगा notification bell को भी ताकि जो भी अगली नेक्स्ट वीडियो आए आप तक उसकी notification पहुंच जाए और आप उस वीडियो को देख सकें ठीक है और आप ये subscribe ये icon से भी कर सकते हैं जो हमारे चैनल का icon यावर बीच पे आ रहा होगा आप इस पे click करके subscribe button पे click करके हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं it's free of cost ओके तो इतना के लिए इस वीडियो को end करते हैं guys thank you for watching thank you for joining us जै हिंद जै भारत